पेटरोल डीजर की बलती महंगाई ने आम जनता की कमल तोल रखी है SME इलेक्टीवहालों की तरफ आकरशनल बढ़ रहा है इलेक्टिक बाइको इलेक्टीवहालों की बिक्री भी बढ़ रही है इसलिए जादातर वहां निर्माद कंपनी अभी इलेक्टिव हालों पर काम कर रही है इसलिए को चलते आज की स्टूडियो में हम दिखाने वाले हैं दो कार टाइप इलेक्टिक थिविलर इसमें कार में आने वाले सारे फीचर्स दिये गे हैं तो देर ना करते हुए शुरुवात करते हैं यूजी बेस्ट मीनी इलेक्टिक थिविलर कार इस्टाटो कमने यूजी बेस्ट ने अपनी घरेलों मार्केट में नए वहीकर लोच किया है कमनी ने इसे एत्री कोड नाम से लोच किया है या ट्राइक दिखने में भी समार और चलने में भी समार लगता है यूजी बेस्ट कमनी को 22 साल का स्पूर्र मैनिफेक्चरर का एक्स्परियनस है और कमनी को BSCI का सेटिफिकेट भी मिला हुआ है यूजी बेस्ट एलेक्टिव थीविलर में सभी कार के फिचेस दिये गए हैं डिजाइन के मामले में ये बहुती अट्रेक्टिव कार है और बात करें सिटिंग केपिस्टि की तो इस वीकल में दो लोग आसने से बेट सकते हैं पार्किंग में ये ट्राइक मामूली सी जगा लेती है ऐसे में ये कार टाइब वीकल ट्रेफिक की समय से निपटने में काफी हर्त तक कारगर है यूजी बेस्ट एक केबिन स्कूटर है इस ट्राइक में 12 इसके ड्यूबलेस टायर दिये गे हैं ये एक 2 डोर 3 सीट एलेक्टिक केबिन स्कूटर है इसके रियर सीट को रिमूव करके स्पेस भी बढ़ा सकते हो इसके डोर 65 डिगरी तक खुलते हैं इसके लाव इस मिनी कार में इलेक्टिक विंडो दी गई है जिसे डोर स्वीट के मादियम से उपर नीचे कर सकते हो फीचेस की बात करें तो इस केबिन ट्राइक में रियर व्यू मिरर, ट्राइक को चलाने के लिए हैंडल बार, स्मॉल इस्टफ इस्टोर वर डोर स्वीट शामिल है UG based car style trike के front में LED headlights, turn indicator, warrior में ring bomb design tail light दी गई है brake system की बात करे तो इस vehicle के front में disc, warrior में drum brake दिया गया है इसके साथ hand brake भी दिया गया है खास बत है कि इस vehicle में sit belt भी दिया गया है जो इसे car का feel कराता है interior की बात करे तो इस vehicle के interior काफी खूबसुरा design किया गया है जिसमें one button start switch, wiper और window automatic switch दी गई है इसके लावस में try screen display दी गई है जिसमें जरूत की हर चीज देख सकते हो और इसमें आप जरूत की हिसाब से सारे function को customize भी कर सकते हो इसके लावस review में radio system, reverse camera और air condition जैसे घासू सुविदा से less किया गया है इसके सारे charging port भी दिया गया है dimension की बात करें तो यह vehicle 300 mm लंबा, 1190 mm चोड़ा और 1520 mm मूचा है power rule specification की बात करें तो इस three wheel में 1KW की electric motor दी गई है जिसे power देने के लिए 60W 45S की lead acid battery दी गई है जिसे एक बार फूल चार्ज़ करके 60 km तो 90 ब्राइड ले सकते हो इसकी बेर्टरी को चार्ज़ करने में 6-8 घंटे का समय लगता है UG-based electric three wheeler 45 km पर दी घंटे के टोप इस पिर से चल सकती है यह vehicle 10-15 degree चड़ाई कर सकता है साथे अपनी speed को maintain भी रख सकता है कीमत की बात करें तो इस three wheel vehicle को 2,000,000 रूपे में खरेश सकते हो ACIG electric three wheeler इस टाटो कमनी ACIG ने अपनी घंटे लू मार्केरे में एक धंबा के दाथ three wheeler launch किया है बाहर से दिखने में एक कार की तरह नजर आती है ACIG electric three wheeler पीछे से रिनोल्ट फ्यूजी की तरह नजर आती है डिजाइन के मामले में बेद्य आकर सक कार है और बात के दे sitting capacity की तो इस vehicle में दो लोग आसने से बेड़ सकते हैं इसमें काफी comfortable seat दी गई है पार्किंग में ट्राइक मामूली सी जगा लेती है ACMA car type vehicle ट्राफिक की समझे से निपटने में काफी हत्तक कारगर है इस vehicle में काफी बला boot space भी दिया गया है जिसमें आप अपने सामान रख सकते हैं इस ट्राइक में काफी stylish doors दिये गए है जो कार की लोग को काफी enhance करते है ACIG electric track में rear view mirror और windshield wiper दिया गया है ACIG electric three wheeler में कार में आने वाले सारे features दिये गए है इसके लाव इस car drive vehicle के front melody headlights, turn indicator वो rear melody tell light दी गई है ये vehicle 25 degree चड़ाई कर सकता है साथ है अपनी speed को maintain रख सकता है इसके लाव इस track में 10 inch के tire दिये गए है brake system की बात करे तो इस three wheeler के front और rear में drum brake दिया गया है power hood specification की बात करे तो इस vehicle में thousand worth की electric motor दी गई है ACIG electric track 50 km परती गंटे की टोप इस पिर से चल सकता है loading capacity की बात करे तो के track 200 kg का maximum load उठा सकती है इसके अलाव इस track में 48 world 24H की lithium-ion battery दी गई है जिसे एक बार फुल चार्ज़ी करके 60 km तो न उन्स्टोप चला सकते हो इसकी बैटरी को चार्ज़ी करने में 6-8 घंटे का समय लगता है कीमत की बात करे तो इस ट्राइक को अलीबाब एकोमस website से 34,000 रुपया में खरीच सकते हो जिसमें आपको मिनिमम एक कार्टून ओर करना होगा दोस्तों दोन ही वहिकल को अलीबाब एकोमस website से ओन्नाइन ओर किया जा सकता है अगर आप इंडिया से खरीते हो तो कस्टम ड्यूटी अलेक से प्या करने होगी तो दोस्तों यह थी टोप टू कार इस्टाइल इलेक्टिक थ्रिवीलर वीडियो पसना हो तो लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारी चेनल टेक एस्पर को सबस्राइब नहीं किया तो प्लीज सबस्राइब कर लीजिए टेक केर बाई